हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं Pune E stock broking limited IPO के बारे में। ये जो कंपनी है वो इनकॉर्पोरेट हुई थी इन 2007 में और ये कॉर्पोरेट ब्रोकिंग हाउस कंपनी है। ये कंपनी ऑफर करती है client broking, depository facilities, mutual fund, corporate deposit and currency trading service offer करती है। ये जो सर्विस है वो ऑफर करती है through web based trading platform Arrow के द्वारा एंड मोबाइल ट्रेडिंग ऐप के द्वारा। एज ऑफ मार्च 2023 तक कंपनी के 60,640 कस्टमर थे, जिसमें इंक्लूडेड है authorise person, direct customer and इस कंपनी के टू ब्रांचेस है इन अहमदाबाद एंड दिल्ली में। इन फाइनेंशियल 2023 कंपनी के 79 एम्प्लॉयज़ है, जिसमें director, KMP, managerial staff and unskilled workers included है। तो ये तो मैंने आपको कंपनी के बारे में ब्रीफ में बता दिया जितना बताना ज़रूरी था इस कंपनी के बारे में। अगर आप और भी डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप उसे स्क्रीन पर देख सकते हैं और वहां से पढ़कर इसके बारे में और भी डिटेल में जान सकते हैं। पर अभी जितना ज़रूरी था मैंने आपको इस कंपनी के बारे में बता दिया है। आगे हम इस वीडियो को चार पॉइंट में कवर करेंगे। फर्स्ट में हम IPO की डेट्स एंड Details को देखेंगे, सेकंड में हम कंपनी के फाइनेंस को देखेंगे, थर्ड में हम कंपनी के GMP को देखेंगे एंड फोर्थ में हम एनालाइज करेंगे कि क्या हमें इस IPO में इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप करिए देखिएगा ताकि आप इस IPO से रिलेटेड कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना करें। और अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो आज ही हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप आगे भी इसी तरह की वीडियोस देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले चलते हैं IPO की डेट्स एंड Details पर। ये IPO ओपन होने वाला है 7 मार्च 2024 को एंड क्लोज होगा 12 मार्च 2024 को, यानी 7 मार्च से 12 मार्च के बीच में आप इस IPO में अप्लाई कर सकते हैं। इसकी इंटीमेशन कि आपको IPO अलॉट हुआ है या नहीं, इसकी इंटीमेशन आपको 13 मार्च 2024 तक मिल जाएगी। अगर ये IPO आपको अलॉट नहीं होता है तो इसका जो अमाउंट का रिफंड है वो आपको मिलेगा 14 मार्च 2024 तक। अब इसकी लिस्टिंग डेट क्या है कि शेयर मार्केट में कब लिस्टेड होंगे, वो है 15 मार्च 2024, यानी 15 मार्च 2024 को ये शेयर मार्केट में लिस्टेड हो जाएंगे। कंपनी ने जो इसका प्राइस बैंड रखा है वो रखा है 78 टू 83 रुपीज़ पर शेयर का। एक लोट में 1600 शेयर होने वाले हैं। टोटल इशू साइज है 38.23 करोड़ का और ये पूरा का पूरा क्या है, फ्रेश इशू है। इसकी जो लिस्टिंग है वो होने वाली है बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर और ये एक एसएमई शेयर है। शेयर होल्डिंग प्री इशू क्या है इसकी, one crore ten lakh forty four thousand five hundred four hundred fifty eight की। शेयर होल्डिंग पोस्ट इशू हो जाएगी इसकी one crore fifty six lakh fifty thousand eight hundred fifty eight की। अगर आप रिटेल कैटेगरी से अप्लाई करना चाहते हैं तो मिनिमम एक लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और मैक्सिमम एक लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसका अमाउंट होने वाला है one lakh thirty two thousand eight hundred का। अगर आपको एच एन आई कैटेगरी से अप्लाई करना है तो आपको मिनिमम दो लोट के लिए अप्लाई करना होगा, जिसका अमाउंट होगा two lakh sixty five thousand six hundred का। जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है प्री इशू वो भी देख लेते हैं। प्री इशू थी seventy two point seven five percent, post issue हो जाएगी fifty one point three four percent की। IPO का जो रिजर्वेशन रखा गया है वो रखा गया है कैटेगरी वाइज, वो भी देख लेते हैं।
क्यूआईबी के लिए रखा गया है 50 परसेंट का IPO का रिजर्वेशन, रिटेल के लिए रखा गया है 35 परसेंट का IPO का reservation and HNI category के लिए रखा गया है 15 परसेंट का IPO का रिजर्वेशन। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के फाइनेंस की। हमारे पास इस कंपनी का तीन साल का डाटा है, मार्च 2021, मार्च 2022, मार्च 2023 एंड 30 सितंबर 2023 तक का भी हमारे पास डाटा है, जिसमें हमारे पास assets, revenue, profit after tax, net worth, reserve and surplus and total borrowing दे रखी है। ये जो अमाउंट है वो हमें इन लेक्स में शो हो रहा है। तो मार्च 2021 को जो एसेट्स थी वो थी thirteen thousand two hundred eighty eight point six eight lakhs की। मार्च 2022 में बढ़कर होगी sixteen thousand three hundred fourteen point two four lakhs की। मार्च 2023 में तो कम हो गई, जो रह गई 15,801 की। एंड 30 सितंबर 2023 तक इन्होंने काफ़ी अच्छी एसेट्स इंक्रीज कर ली है, जो हो चुकी है twenty two thousand two hundred twenty four point seventy six lakhs की। तो अगर एसेट्स को अगर हम एक साल का डाटा देखें कि बस मार्च 2023 में ही कम हुई थी, उसके बाद ये लगातार इंक्रीज हुई है, तो इसको भी हम प्लस पॉइंट में लेकर चलते हैं। रेवेन्यू हमारे पास मार्च 2021 में था three thousand four hundred seventy four point six four lakhs का। मार्च 2022 में बढ़कर हो गया four thousand six hundred sixty five point seventy lakhs का। मार्च 2023 में कम हो गया क्योंकि इसकी जो एसेट्स थी वो भी कम हुई थी, तो उससे उसकी जो कैपेसिटी थी प्रोडक्शन की वो कम हुई, तो उससे उनका रेवेन्यू भी थोड़ा कम जनरेट हुआ, तो इसलिए जो इनका रेवेन्यू था मार्च 2023 में वो रह गया था four thousand one hundred three point ten lakhs का। तो 30 सितंबर 2023 को जो इसका भी रेवेन्यू चल रहा है वो चल रहा है three thousand ten point eighty lakhs का। पर उम्मीद है कि ये मार्च 2024 की जो एंडिंग आएगी तो ये मार्च 2023 के और मार्च 2022 के अमाउंट को एक्सीड कर जाए, क्योंकि इसकी जो एसेट्स है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इंक्रीज हुई है। तो उनकी जब एसेट्स इंक्रीज हुई है तो इनका प्रोडक्शन कैपेसिटी इंक्रीज होगी, उससे जो इनका रेवेन्यू है वो भी इंक्रीज होगा। तो इसकी जो रेवेन्यू है मार्च जो 2024 के जो एंडिंग आएगी तो हो सकता है कि इसका जो रेवेन्यू है जो मार्च 2023 और मार्च 2022 के रेवेन्यू को भी एक्सेप्ट कर जाए। तो उस बेसिस पे मैं अभी इसको प्लस पॉइंट लेकर चलती हूँ। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हमारे पास 2021 में था 650.48 लैक्स का, मार्च 2022 में बढ़कर हो गया 1012.03 लैक्स का। मार्च 2023 में अभी कम हो गया था क्योंकि इसकी जो एसेट्स थी वो कम हुई थी, उससे इसका रेवेन्यू कम हुआ और उससे इसका प्रॉफिट भी कम हो गया, जो रह गया nine sixty four point fifty two lakhs का। और अभी तक 30 सितंबर 2023 तक जो इसका रेवेन्यू प्रॉफिट आफ्टर टैक्स चल रहा है वो चल रहा है six hundred ten point sixty one sixty seven lakhs का। पर हो सकता है कि जब तक मार्च 2024 की एंडिंग आए तो जो मार्च 2023 का अमाउंट है, मार्च दो हज़ार प्रॉफिट है वो एक्सिट कर जाए। तो उस बेसिस पे क्योंकि इसकी जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी मात्रा में पड़ी है, एसेट्स काफ़ी ज़्यादा अच्छी मात्रा में 30 सितंबर 2023 को, तो उस बेसिस पे मैं मान लेती हूँ कि जो इसका प्रॉफिट है वो इंक्रीज हो सकता है, तो इसको भी मैं अभी प्लस पॉइंट में लेकर चलती हूँ। नेटवर्थ हमारे पास मार्च 2021 में थी five thousand eight hundred six point sixty five sixty five lakhs की, मार्च 2022 में बढ़कर होगी six thousand seven hundred fifty four point five five lakhs की, मार्च दो हज़ार बाईस तेईस में बढ़कर होगी seven thousand six hundred fifty five four point six six lakhs की एंड तीस सितंबर 2023 तक इसकी नेटवर्थ हो चुकी है eight thousand two hundred fifty nine.
9.66 लैक्स की। तो ये नेटवर्थ हमारी लगातार इंक्रीज है, तो ये भी हमारे लिए प्लस पॉइंट चल रहा है। रिजर्व एंड सरप्लस हमारे पास मार्च 2021 में थे 570.35 लैक्स के, मार्च 2022 में बढ़कर हो गए 6018.26 लैक्स के, मार्च 2023 में बढ़कर हो गए 6918.36 लैक्स के एंड मार्च 30 सितंबर 2023 तक ऑलरेडी एक्सीड कर चुके हैं, जो हो चुकी है seven hundred one seven thousand one hundred fifty five point twenty two lakhs के। तो जो रेवेन्यू रिजर्व एंड सरप्लस है वो भी हमारा लगातार इंक्रीज है, तो ये भी हमारी प्लस पॉइंट में चल रहा है। टोटल बोरिंग्स हमारे पास मार्च 2021 में थी 1195, मार्च 2022 में बढ़कर हो गई 1640.17 लैक्स की एंड इकतीस मार्च 2023 को शो हो रही है 1853.74 लैक्स की। 30 सितंबर 2023 तक जो बोरिंग चल रही है वो चल रही है eight twenty six point nineteen lakhs की। तो जो बोरिंग्स है वो तीन साल तक लगातार इंक्रीज में दिखाई दे रही है, तो ये हमारे लिए नेगेटिव पॉइंट लेकर चलेंगी, क्योंकि बोरिंग्स अगर बढ़ रही तो वो हमारे लिए क्या होता है, नेगेटिव पॉइंट होता है। अगर हम इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज बात करें कि प्रॉफिट या फिर रेवेन्यू आफ्टर टैक्स, जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स या फिर जो रेवेन्यू है वो कितने परसेंट से इंक्रीज हुआ है या फिर डिक्रीज हुआ है, तो वो भी हम देख लेते हैं। तो जैसे कि रेवेन्यू है वो डिक्रीज हुआ है twelve point zero six percent से इन 2023 कंपेरिजन टू 2022, और जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो डिक्रीज हुआ है 4.69% से इन 2023 कंपेरिजन टू 2022 के। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के की परफॉर्मेंस इंडिकेटर की। इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन कैपिटलाइजेशन है वो है 129.9 करोड़ की। आरओई है, रिटर्न ऑन इक्विटी है 7.30% का। ROCE return on capital employed है 8.25%, रिटर्न ऑन नेटवर्थ है 7.39%, पीबीवी है 0.77, पीएटी मार्जिन है इसका 22.9, पीपी ईपीएस है pre IPO 8.73, post IPO हो जाएगा 7.04, पीई प्री IPO है इसका 9.5, पीई पोस्ट IPO हो जाएगा 11.79। जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, return on equity, return on capital employed, return on net worth अगर 15 से 20 या फिर उससे ज़्यादा है तो ही हम उसको पॉजिटिव में मानेंगे, अदरवाइज उसको हम नेगेटिव में लेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो है 7.30% यानी कि 15 से कम, तो इसको हम नेगेटिव पॉइंट में लेकर चलेंगे। रिटर्न ऑन कैपिटल भी हमारा 15 से कम है तो ये भी हम नेगेटिव में लेकर चलेंगे। रिटर्न ऑन नेटवर्थ भी हमारा 15 से कम है तो इसको भी हम नेगेटिव में लेकर चलेंगे। यहाँ पे हमें डेप्ट टू इक्विटी रेशियो नहीं दे रखा है, पर हमने जब बोरिंग्स देखी थी वो इसकी लगातार इंक्रीज में चल रही थी, तो उस बेसिस पे अब हम मान लेते हैं इसका जो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है वो एक से ज़्यादा है, तो इसको भी हम अभी नेगेटिव पॉइंट लेकर चलते हैं। अब बात करते हैं इस कंपनी के GMP की। 27 फरवरी 2024 को जो इसका GMP शो हो रहा था वो हो रहा था 3.61% का। 28 फरवरी 2024 को जो इसका GMP शो हो रहा था 84.34% शो हो रहा था। 29 फरवरी 2024 को 100% GMP शो हो रहा था। 1 मार्च, 2 मार्च, 3 मार्च को भी इसका जो GMP था वो सेम चल रहा था 100% का। इसके अलावा 4 मार्च 2024 को जो इसका GMP चल रहा था, जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस समय जो इसका GMP चल रहा था वो चल रहा था 100% के आसपास, यानी कि जो उसका GMP है 3-4 दिन से 100% ही चल रहा है।
पर हो सकता है कि जब तक ये IPO लिस्टेड हो तब तक इसका जो GMP वो और भी इंक्रीज़ हो जाए या फिर और भी डिक्रीज़ हो जाए। तो हम क्या करेंगे, जैसे कि IPO क्लोज होगा 12 मार्च 2024 को, तो हम 11 मार्च 2024 को एक अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम अपडेटेड GMP की एंड सब्सक्रिप्शन स्टेटस की बात करेंगे। फिर हम एक फाइनल डिसीजन लेंगे कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए। अगर हम आज ये डिसीजन लेते हैं कि हम इस IPO में अप्लाई नहीं कर रहे हैं, और अगर हम आज ये डिसीजन लेते हैं कि हम इस IPO में अप्लाई कर रहे हैं तो क्या हमें उस, उस दिन IPO को विड्रॉल करना चाहिए नहीं, क्योंकि हो सकता है कि अभी बहुत सारे दिन है तो उस दिनों में हो सकता है कि इसका GMP काफ़ी मात्रा में डिक्रीज़ हो जाए। तो अगर हम डिक्रीज़ होता है, अगर हम ये डिसाइड करते हैं कि आज इस IPO में हम अप्लाई कर रहे हैं, तो फिर हम उसमें ये डिसाइड करेंगे कि हमें इस विड्रॉल करना चाहिए नहीं। तो उस वीडियो को देखने के लिए सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हर वीडियो से अपडेटेड रह सकें और सही से डिसीजन ले सके कि क्या आपको इन IPO में अप्लाई करना चाहिए नहीं। अगर हम इस कंपनी के प्रॉफिट की बात करें कि हमें अगर इस IPO पे इन्वेस्ट होता है तो हमें कितने तक का प्रॉफिट हो सकता है, जैसे कि हमारा जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है इसका वो है one lakh thirty two thousand eight hundred के आसपास। तो इसका जो GMP है वो क्या है, हंड्रेड परसेंट है। तो हमें अभी one lakh thirty two thousand eight hundred के आसपास का प्रॉफिट होने की चांसेस है। अगर जो अभी जो ये प्राइस GMP शो हो रहा है, जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस समय जो इसका GMP शो हो रहा है, जो उस समय इसकी एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइसिंग शो हो रही है, उस बेसिस पे अगर हम देखें तो हमें one lakh thirty eight two thousand eight hundred के आसपास का प्रॉफिट हो सकता है जब ये मार्केट में शेयर लिस्टेड हो। जो अभी हमें GMP में दिख रही है उसी प्राइस पर ही अगर मार्केट में लिस्टेड होता है तो। चलिए अब हम एनालाइज कर लेते हैं कि क्या हम अभी इस IPO में अप्लाई कर रहे हैं फर्स्ट डे पर ही। तो जैसे कि हमने इस कंपनी के फाइनेंस देखे, फाइनेंस ओवरऑल ठीक थे, पर जो मेन चीज़ थी कि इसका जो मार ये thirty first two thousand twenty three था उसमें जो इसकी रे, रेवेन्यू था, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स था और जो एसेट्स थी वो डिक्रीज में, एसेट्स और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स का क्या था, डिक्रीज में दिखाई दे रहा था। तो वो हमारा एक नेगेटिव पॉइंट था। पर इसका क्या अभी मार्च 2024 की जब तक एंडिंग आएगी तब तक इसकी हो सकता है कि रेवेन्यू, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स और जो एसेट्स है वो उसकी इंक्रीज हो जाए। क्यों हो जाए? क्योंकि उसकी जो एसेट्स है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इंक्रीज हुई है, तो उससे इंक्रीज होने से इनकी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ेगी, प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ने से इनका रेवेन्यू जनरेट होगा अधिक और रेवेन्यू जनरेट होने से इनका प्रॉफिट बढ़ेगा। तो हो सकता है कि मार्च 2024 की एंडिंग तक के मार्च 2023 का और मार्च 2022 के अमाउंट को एक्सेप्ट कर जाए। इसके अलावा जो हमने इसके केपीआई देखे, केपीआई में जो इसका हमने return on equity, return on capital employed, return on net worth देखे, वो 15 से कम थे, तो ये हमारे लिए सारे क्या थे, नेगेटिव पॉइंट थे, तो इसको हम कंसीडर करेंगे। इसके अलावा जो इसका एक नेगेटिव पॉइंट है कि इसका जो बोरिंग था वो लगातार इंक्रीज था, तो वो भी हमारे लिए नेगेटिव पॉइंट है। इसका सिर्फ एक पॉजिटिव पॉइंट है ये कि GMP, इसका जो GMP वो हंड्रेड परसेंट और उससे ज़्यादा है, तो इसका एक ये पॉजिटिव पॉइंट है कि इसका GMP जो है हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा चल रहा है। तो जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर किसी भी IPO का GMP ज़ीरो या फिर हंड्रेड या फिर उससे ज़्यादा है तो उसमें रिस्क के चांसेस ज़ीरो होते हैं कि आपके इसमें लॉस होने के चांसेस ज़ीरो होते हैं। तो अगर आप बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो आपको तभी अप्लाई करना चाहिए जब उसका GMP हंड्रेड परसेंट या फिर उससे ज़्यादा हो। तो अभी जो इसका फिलहाल GMP चल रहा है, क्या चल रहा है, हंड्रेड परसेंट चल रहा है, तो इसमें रिस्क के चांसेस काफ़ी कम है। तो इसमें मैं अगर आप मेरा डिसीजन जानना चाहेगी क्या मैं इस IPO में अप्लाई कर रही हूँ, हाँ अभी फ़िलहाल के लिए मैं इस IPO में अप्लाई कर रही हूँ, पर जब मैं इसकी एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगी, जैसे कि IPO बारह मार्च को क्लोज होगा, तो ग्यारह मार्च को मैं इसके अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगी जिसमें हम अपडेटेड GMP की एंड सब्सक्रिप्शन स्टेटस की बात करेंगे एंड हम फाइनल डिसीजन ले लेंगे कि अगर मान लीजिए इसका GMP डिक्रीज हो जाता है काफ़ी ज़्यादा मात्रा में, तो क्योंकि इसके बाकी सारे नेगेटिव पॉइंट है, बस एक ही पॉजिटिव पॉइंट है GMP, अगर वो भी कम हो जाता है तो क्या हमें इस IPO से विड्रॉल करना चाहिए या नहीं। तो उस वीडियो को देखने के लिए आप अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी वीडियो से अपडेटेड रह सके और सही से डिसीजन ले सके कि क्या आपको इन IPO में अप्लाई करना चाहिए नहीं। तो अभी फिलहाल के लिए तो मैं इस IPO में अप्लाई कर रही हूँ, पर ग्यारह मार्च को अगर इसका GMP कम होता है, ग्यारह मार्च से इसका GMP कम होता है, तो एक बार हम फाइनल रिव्यू और लेंगे कि क्या हमें इस IPO से विड्रॉल करना चाहिए नहीं। तो उस वीडियो को ज़रूर देखना, क्योंकि हो सकता है क्योंकि इसमें बाकी सारे नेगेटिव पॉइंट है, बस एक ही है GMP फैक्टर। तो अगर उसका GMP आगे जाके गिरता है तो वो ग्यारह मार्च को वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होगी। तो उसके लिए ही मैं आपको कह रही हूँ कि आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप ये वीडियो से अपडेटेड रह सके। तो मेरा डिसीजन बन गया है कि मैं इस IPO में अप्लाई कर रही हूँ, फिर ग्यारह मार्च को जब मैं अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगी लेकर आऊँगी तो उसमें हम एक बार फाइनल डिसीजन ले लेंगे कि क्या हमें इस IPO से विड्रॉल करना चाहिए या नहीं। तो thank you so much for watching my video. आज की ये वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। Thank you so much.